तो कभी शाला में नहीं गया और इंदुस्तान की हराम कोर सरकार 58 साल में सबको सिक्षान नहीं दे पाई इसमें हमारी क्या कमी है सरकार की कमी है हम तो साड़े साथ लाग कोर्टी रुपए हर साल तुमको टेक्स देते हैं तुमारी हराम कोरी है कि पूरा देश 100% रिटरेट नहीं हुआ वो रिटर्न कैसे फाईल करेगा तो उसी में एक प्रोवीजन है कि वो चार्टेट इकाउंटेंट की मदद से रिटर्न फाईल करें टेक्स कंसर्टेंट की मदद से रिटर्ण फाइल करें अर्थार चार्टेड इकाउंटेंट्स का धन्दा अभी बढ़ने वाला है परिश्वश्ट बहुत धन्दा पढ़ने और अभी इनका धन्दा थोड़ा पढ़ेगा क्योंकि हर व्यक्ति आएगा रिटर्ण फाइल कराएगा तो फीस देगा उनका बिस्निस बढ़ेगा टेक्स कंसर्टेंट का बढ़ेगा तो ये क्लास थोड़ा भैट के सपोर्ट में आ गया इसी एक छोटे से प्रोविसर्स लेकिन इससे तकलीफे कितनी होने वाली है उसका अंदाजा ना सरकार को है और ना उस व्यक्ति को है जिसके उपर ये आने वाली है तो आप टेक्स भले मत दीजे रिटर्न फाइल करें और रिटर्न फाइल करें माने कानूनी कारिवाही पूरी करें और return file करने के लिए आपको हर चीज लगेगी जैसे income tax return file करते हैं तो आपको सब कुछ देना पड़ता है आपकी विक्री कुल कितनी हुई आपके कितना कमाया है बले आप tax नहीं बरना है लेकिन आपको बताना पुड़ेगा माने आपकी सारी income सरकार की नजर में है और वो नजर में रखने का एक ही उद्देश है आज नहीं को कल सरकार उस पर डाका डालने वाली है कुछ भी income छोड़ने वाली नहीं है आपके हाथ में ये थोड़ा टेक्निकल प्रोविजन है सरकार का एक white paper आया उसमें जो लिखा वो सभी राज्य सरकारों ने कानून बना दिया इसमें कानून क्या है कि जो stock transfer है कोई भी stock transfer उसमें tax नहीं है क्योंकि वहाँ value addition नहीं है आप समझ लो ये एक provision बहुत समझ के डाला है इसमें मैंने भारत सरकार के एक finance secretary को पूछा एक्स finance secretary को ये आपने ये जो डाला इसमें क्या सूच के डाला है तो उनका देवो राजी वैई सच्छी बात यह है कि ये सब विदेशी कंपनियों को फाइदा पहुंचाने के लिए डाला है विदेशी कंपनी को फाइदा कैसे पहुंचेगा मैं आपको एक उधारन देता हूं बाटा बाटा का नाम सुआ एक परदेशी कंपनी उसकी दुकाने सब जगे है ठीक है अब बाटा की दुकान retail shop है और उनकी factory कलकत्ता में है आगरा में है कानपूर में तो कलकत्ता में माल नाम बनाया और retail shop में बेज दिया तो stock transfer हुआ तो value addition नहीं हुआ तो वो tax में नहीं है माने बाटा company को tax पे नहीं करना बाटा है वो अपनी दुकान से जब जूता बेचेगा तब ही एक बार देना है और वो stock transfer की परिवाशा क्या है आपकी factory है और आपकी ही दुकान है तो factory से माल दुकान में आया है stock transfer हुआ है value addition नहीं हुआ है भारत की स्वधेशी company की तकलीफ क्या है उनकी तकलीफ यह है कि उनके पास ना तो factory है न अपनी दुकान है बहुत सारे भारत वासी तो सब contractorship पे काम करते हैं और करबते हैं उनकी अपनी कोई दुकान नहीं तो उनको दूसरों की दुकानों से माल बेचना तो मालने को उनको तो कुछ भी करना है तो उसमें वैलीवडिशन होना है तो उनको तो टेक्स पर करना ही करना है फिर नेक्स ये एक टेक्निकल प्रवीजन है डेट का उसमें चक्कर है कि जो जो दिन से कानून लागू होगा उसके हिसाब से वो सब्सक्राइब वो इतना इंप्रॉटेंट नहीं है फिर इसके बाद कंपोजिशन स्कीम है कंपोजिशन स्कीम बहुत बड़ा फ्रॉड है इसमें बहुत बड़ा फ्रॉड है फ्रॉड क्या है जिनको कंपोजिशन की सबसे ज़्यादा आपश्रक्ता है उसको ही उसमें से डिलीट कर दिया इनको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिल सकती और जिनको कंपोजिशन स्कीम नहीं म लोगों को composition scheme का फाइदा मिलेगा बाकी किसी को नहीं को लेकिन वो fraud करके फसा जरूर लिया आपको composition scheme के नाम पर बहुत व्यापार ये कहते हम बैट में नहीं जाएंगे हम तो composition में चले जाएंगे उनको मालूब नहीं है कि उनमें से बहुत लोगों का business composition के बाहर है क्या क्या business है जिनको composition का फाइदा नहीं मिलेगा उसकी एक list मैं आपको अभी थोड़ी देर बताऊँगा next हाँ अभी देखे ये ही आऊ गया तुरंट आगे आप देखे किस में आते हैं manufacturer है composition नहीं मिलेगा manufacturer को composition scheme का लाब नहीं है importer है composition का लाब नहीं है distributor है उसके बाद wholesaler है नहीं है फिर क्या बचा only retailer और retailer में भी उन्होंने define कर दिया है कि जो retailer resell नहीं करेगा उसी को composition scheme में जाने का रास्ता है मुश्किल से आधा टका व्यापारी बचेगा इसमें बाकी सब आने वाले तो इसलिए इसका लाब कोई जादा किसी को नहीं है लेकिन जादा व्यापारियों को सरकार में फसाया ये composition scheme नाम देखे next अभी देखी एक minute भईया फिर से वापस लाने देखे इसमें कुछ और लिस्ट है पीचे अगर होटल चलाते हैं रेस्टोरेंट चलाते हैं खाने प्यने का सामान की व्यवस्था इटिं हाउस इटिं हाउस यहाँ और चलते हैं महाराश्य में मुंबई में तो बहुत वो डिबबा की मिवस्था है यह जितने डिबबा फेरी वाले लोग हैं यह सब इटिं हाउस में आते हैं रेस्टोरेंट इटिं हाउस होटल रिफ्रेश्मेंट रूम कैटरर्स हैं बिकरी इतने सब लोगों के लिए सेपरेट स्कीम करनी है कंपोजीशन की अभी तक आई नहीं है कह रहे हैं कि हम करेंगे लेकिन उसमें भी कोई इफ और बट लगाई है और उसमें फसाई के फिर नेक्स्ट यह तो बेकार यह आपके काम का नहीं क्योंकि आप में से सबसे खतरनाक बात जो होने जा रही है इस देश में छे महीने के बाद महाराची क्या होगा यह वैट के अधिकारी जितने भी नैशनल हाईवेज हैं सब पर चौकी बनाके बैट जाएगे चेक पोस्ट बनेगे जैसे भी वैट बूथ बनेगे नाशनल आईवेज नंबर वन पे नाशनल आईवे नंबर फू पे ठीप्य पर पू पे और सब जिएखे ओप ऑफिसर बैटे जो भी मन लॉरी में भर के जा confirmed जाएगा सबको चेक करे है और चेक करते समय 20 डॉकुमेंट्स की मांग करेंगे 20 डॉकुमेंट्स आपको होना कंपल सरी है उसमें से अगर आपके पास 19 हैं एक कम हैं तो आपकी लॉरी और ट्रक जब्त कर लिया जाएगा और वो वेट अधिकारी का हो जाएगा उसमें जो माल भरा हुआ है आपको जेल करा सकता है और तो ट्रक जिस व्यक्ति का है उसको जेल करा सकता है मेरा ट्रक है आपका माल है आप तो मालिक हैं माल के मैं तो ट्रक ओनर हूँ मैंने तो भाड़े पर ट्रक दिया है लेकिन डॉकुमेंट्स अगर नहीं है मेरे पास तो ड्रक मालिक भी जवाबदार है वो भी जेल जाएगा अब इसमें मुश्किल क्या होने वाली है मैं बताऊंगा आप कहोगे ये इतना सक्ती से लागू करेंगे नहीं करेंगे भू मैं भी जानता हूँ इसमें धंदा करेंगे धंदा कैसे करेंगे पुलिस वाले क्या करते हैं ट्रक वाले को रोकते हैं क्या करते हैं 10 रुपए दो, 20 रुपए दो, 50 रुपए दो, 100 रुपए दो अब ये धंदा सब सेल्स्टर्क्स ओफिसर करेंगे ये होने वाले और आपके पास जितना जादा संबेदनशीन सामान है उतनी बड़ी रिश्वत मानेगे संबेदनशीन से मतलब आप दूद का ट्रक बरके लेके जा रहें कल पना कर और दूद जो हैना highly perishable item है थोड़ी भी देर हुई तो फट जाएगा आपको मालू मैं कि इसमें अगर ट्रक रोक लिया दो-पांच घंटे खड़ा कर दिया मेरा तो एक लाग रूपर का नुकसा थी तो रिश्वत उतनी ही जादा भाई बचा से जादे दो अब ट्रक छोड़वाना अगर मालीजे भाजी है उसमें और भाजी है जो जल्दी खराब हो सकती है तो उसमें ज़्यादा रिश्वत फल हैं उसमें ज़्यादा रिश्वत जितना ज़्यादा संवेदंशी माल रिश्वत उतनी ही ज़्यादा तो अभी बड़े बड़े हाई बेस पर आपको जो पुलिस के करमचारी घूस लेते, रिश्वत लेते, मिलते पड़ाई जाते हैं, वो अब मिलकर वैट आफिसर्स के साथ ये धंदा करेंगे और हर ट्रेक ओनर को ट्रेक बेजते समय एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा मैं आपको एक सर्ण उल्हारे से समझाता हूँ, मुंबई से आपने दूद का ट्रेंकर भरके कलपना करो नागपुर भेजा तो यहां पहला जो एंट्री वो आएगा, चेक पॉइंट आएगा, पहला सबसे पहला बैट, वहां से आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा सर्टिफिकेट में लिखा होगा कि मुंबई से नागपुर की दूरी कलपना करो 900 किलो मीटर 900 किलो मीटर कवर करने का टाइम 20 घंटे, कलपना करो, एवरेज, तो वो लिख देगा कि 20 घंटे में नागपुर आपको पहुंचना है, ठीक है, अगर 21 घंटे में पहुंचे तो आपने कानून का उलंगन किया, और नागपुर वाला धंड लगाएगा, यह है, इसमें, टाइम फिक्स कर दिया, उसने नागपुर तक पा, अब 21 घंटे हो गया, 22 घंटे हो गया, 23 घंटे हो गया, ट्रक कहीं खराब हो गया, पंचर हो गया, कुछ हो गया, then you have to convince him, all the time you have to convince him, अब convince करो, मेरा ट्रक खराब हो गया था, अच्छा, उसका certificate दिखाओ, ट्रक खराब ह आपके पाद certificate नहीं है, तो कहागा, तुम जूट बोलता है, तुमको 20 घंटे का टाइम बिला था, 21 घंटे में आया, एक घंटे का तुमने ज्यादा समय लगा, पैनेंटी तो, कानून का उन्लंगन हो गया, अब उसमें वो क्या करेगा, सीधे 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 से घूस और कुछ नहीं करेगा, ये वो भी जानता है, ओफिजर के सब ट्रक वालों को लेके ठाने में नहीं ले जा सकता, वो भी जानता है, लेकिन उसको बीच का रास्ता मालोगा, तुमको मैं छोड़ता हूँ, 10,000 देदो, 20,000 देदो, माने जो नई नई कमाई के रास्ते खुल आएंगे इस value-added tax के आने से, और truck operator, मने driver, जो चला रहा है, उसको 20 documents की 80 copy लगेगी कम से कम, मैंने हिसाब जड़ा उसका, मुंबई से नागपूर अगर वो जाता है, तो 80 booth बनेंगे, मुंबई नागपूर के बीच में, 80 booth बनेंगे, हर booth पर एक copy देनी पड़ेगी, और व जो copy में tax invoice चाहिए, tax identification number का certificate चाहिए, माल जो भरा हुआ है, वो कहां से खरीदा है, उस party का पूरा नाम, पूरा पता, phone number पूरा चाहिए, वो पार्टी ने कितना वैट पे किया है, वो चाहिए, quantity कितनी है, वो चाहिए, सामान क्या है, वो चाहिए, net tax किया पे किया है, वो च चाहिए, किसको माल लेके जा रहे हो देने के लिए उसका चाहिए, टोटल भीस documents चाहिए, एक भी कम, तो कानूं का उलंगन और जेल एक साल की, नहीं तो माल जप्त करो, नहीं तो penalty का, इतनी खतरना क्योंस्ता, अब मैं आपका दूसरा एक उधारत देता हूं यहीं पे, य कभी ट्रक को हाथ भी नहीं दिखा सकता है, रोक भी नहीं सकता, चेक करना तो दूर की बात है, कोई नहीं कर सकता है, और यूरोप में कभी भी आप चले जाईए, ट्रकों की आवा जाहिए, आप देखिए, बिल्कुल बिंदास चाहिए, कोई रास्ते में ना कोई barrier है, ना चेक कोस्त है, ना टोल बूथ है, ना वैट बूथ है, ना कोई बिंदास चाहते हैं, फ्रांस से जर्मनी में घुजगए, जर्मनी से बेल्जियम में चले गए, बेल्जियम से और कहीं चले गए, अपना बिंदास माल बेचते हैं, फिर चल बेचते हैं, यहां हर बूथ पर चेकिंग, जैसे टोल बूथ पे होता है, वैसे आप बैट बूथ पे हमिले हैं, और मुझे डाउट है, कि सरकार ये जो टोल बूथ है, इनको ही बैट बूथ में कनवर्ट करेंगे, क्योंकि नए बूथ बनाने के लिए खर्चा नहीं है, तो टोल बूथ वालों से कोई करेंगे, तुमको दो टका देंगे, तीन टका देंगे, या एक टका देंगे, तुम आपको यहां बैट नहीं दो, और टोल बूथ वाली समी प्राइवेट पार्टियां है, वो डर के बारे बन से ही सरकार को सरिंडर कर देगी, हाँ जी, आप बैट दो हमारे से, इसमें सिर हेरानी परेशानी होने वाले है, और कुछ नहीं है, नेक्स्ट, नेक्स्ट, अभी देखिए इसमें एक बहुत इंट्रस्टिंग बात है, अगर आपके पास BST नमबर है, बॉम्पे सेल्स टेक्स का आपके पास वो जो नमबर है तो आपको नया रिजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है, यह आपकी माहिती के लिए अगर आपके पास BST का नमबर है, पहले से आप बिस्निस करते हैं, तो आपको नया रिजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है, एक बात, लेकिन उसके आगे, लेकिन अगर वेट कमिशनर को लगता है, तो वो आपको नोटिस दे सकता है कि आप नया रिजिस्ट्रेशन करें, वो नोटिस दे सकता है, जरूरत नहीं है, फिर नोटिस देने का अधिकार क्यों दे दिया आपने उसके, एक तरफ सरकार कह रही है कि BST का अगर नमबर है तो आपको नया रिजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं, दूसरी कुछ लोगों को साल में चार बार रिटर्न फाइल करना है। कुछ लोगों को दो बार करना है। और कुछ ऐसे भी धंदे हैं जिनको हर महीने करना है। इतना ज्यादा तकलिफ कर दिया रिटर्न का। यह नहीं कि साल में एक बार करना है। साल में तीन बार करना है, कुछ लोगों को साल में हर महीने करना है। अब देखिए, कमिशनर आपका कोई भी आपने रिटर्म फाइल किया है। कमिशनर को पूरा अधिकार है उसको गलत सिंद करने का। आप कितना भी सही फाइल करेगा। और रिचेक करेगा, रिक्रॉस करेगा, रिएग्जाम니ंग करेगा, नया किसी को जिम्मेदानी दे सकता हैं, चचेक करो, इसको कोई कमेंट ही भी उठा सकता, उसको सारे अधिकार है। तो पिर ये सेलफ असिसमेंट का मतलब कहा। ये इतना बड़ा fraud क्यों कर लिए सरकार हमारे से एक तरफ कहती है कि self assessment वाला है दूसरी तरफ कहती है commissioner has a every right कोई भी अधिकार उसको है cross check करने का, re-check करने का और ये सब करने का next अब देखिए इसमें commissioner क्या क्या कर सकता है ये मैं इसमें बता है ये मैं हाँ भी आपको पहले बता चुका हूँ commissioner को महराष्ट सरकार के कानून के तहट 56 अधिकार है करनाटक कानून के तहट 108 अधिकार है मद्धिप्रदेश कानून में 150 अधिकार है जहां जहां वैट के कानून बने हैं ना अलग-अलग राज्जों में को जब्त करने लागा चल अचल संपत्ती में क्या है चल संपत्ती में गाड़ी है स्कूटर, मोटर साइकल, कार है आपका बैंक एकाउंट है आपके बैंक में लोकर में रखे हुए गहने है वो सब जब्त करने का अधिकार commissioner को है अचल संपत्ती में घर है बंगला है, खेत है खलियान है, वो सभी जब्त करने का अधिकार commissioner को है और ना सिर्फ जब्त करने का अधिकार है बल्कि उसकी नीला भी कर देने का अधिकार दे उसको है इतने राइट्स है और ऐसे ऐसे चपन अधिकार है मैंने आपको गा ना, लौरी को रोक लेने का लौरी के सामान को चप्त कर लेने का ट्रक ड्राइवर को जेल भेज देने का ट्रक ऑपरेटर को जेल भेज देने का ऐसे चपन अधिकार commissioner को है महराश्व और अलग अलग राज़ में अलग अलग है मैंने आप से गाला करनाटक में 108 अलिकार उनमें यहां से भी जादा है और सभी राज्चों में अलग-अलग कानून बना है एक रूपता कहीं भी नहीं कोई राज्च में कोई वस्तू पे 4% वैट है दूसरे राज्च में उसी वस्तू पे 1.5% वैट है कोई राज्च में कोई वस्तू पर 1.5% है दूसरे राज्च में उस पर 4% है इतनी जादा अलग-अलग मिन्नताओं के आधार पर यह कानून बनाया है जिसमें सबसे जादा परेशानी आएगी इंटर स्टेट ट्रेड करने वालो आपका वस्तू आप मगाते हैं दिल्ली से सबोस्स साड़े बारे परसेंट वैट है वो ही वस्तू यहां बेज रहे हैं उसमें 4% वैट है या यहां से वस्तू आप बेज रहे हैं दिल्ली जिसमें 4% वैट है दिल्ली में साड़े बारे परसेंट है सरकार ने कहा यह था कि होमोजीनियस करेंगे लिकन होमोजीनियस हुआ नहीं सब राज अलग-अलग तरीके से अपनी अपनी डंपली अपना अपना राग बचाए इसमें बहुत तक्लीफ आएगी इंटरिस्टेट ट्रेड करने वाद हो कि अगर मान लीजे आप टेक्स जादा पे कर दिया गलती से आप से गलती हुई आपने टेक्स जादा भर दिया होता है 10,000 रुपए आपने 20,000 रुपए तो आप शिकायत करेंगे हमने जादा टेक्स दे दिया है कमिशनर उसको चेक करेगा बात सही पाई गई तो 10,000 अगले सार अगले साल अगले साल जो आप टेक्स भरेंगे तो उसमें 10,000 कम रगर बापस नहीं देगा अब इसका उलटा है अगर आपने टेक्स कम भरा 20,000 रुपे टेक्स नकिलता है और आपने 10,000 बढाते है अगर कम भरा है तो कमिशनल उसपर आपसे ब्याज लेगा और पेनल्टी अलग से लेगा और ब्याज कितनी है मारा जी 2% परमन्द 2% परतिमाः जो पतिमाः खोर लेते हैं वो ब्याज किदर है दो प्रतिशत साल का नहीं महीने का सौ रुपय पर दो रुपया हर महीने आपने जादा दे दिया सरकार वापस करने को तैयार देगी एड़िस्ट करेगी आप से कम आया है तो पेलन्टी भी लेगे और ब्याज सहित बस हो लेगे और किसी केस में मान लीजे आप कमिशनर के खिलाफ ट्रिब्यूनल में गई कोई मामला ऐसा बना जिसमें आपने आर पार की लड़ाई लड़ने का तैय किया कमिशनर के खिलाफ आपने केस किया चांस की बाद आप ट्रिब्यूनल में जीत गए, कल्पना करो, आप जीत गए, कमिशनर हार गया, तो जो जीता हुआ जज्जमेंट है, वो सेट असाइट करने का राइट कमिशनर को है, जीते हुए मामले को नहीं लागू करने का अधिकार उस कमिशनर को है, फिर आप क्या कर चले ये कहेगा कि आपका जितना टैक्स से पहले भर दो, फिर आपका मुकत्मा सुईकार किया जाएगा सुनवाई के लिए, केसी ही एडविट नहीं होगा जब तक आप पूरा टैक्स नहीं बहा देते, आपने माल लीजे भर दिया टैक्स, तीन साल मुकत्मा चला, तीन सा अगर आप ज्यादा कुछ करेंगे, तो सरकार आपको वापस करेंगी, लेकिन सिंपल इंट्रेस्ट के साथ, वो इंट्रेस्ट है 5% पर एना, और आप से लेगी 2% प्रति महीना खीचेगी, ऐसी हराम खोरी इसका लागा, सबस्यादर दुख्की बात है, अपने ही राजा, ह हमारे साथ इस तरह की हराम खोरी करें, बाहरवाला कोई आके ये करें, तो एक बार दिल गवाही देता, चलो बाहरवाला है, लूट करने के लिए आया है, यही दंदा है उसका, हमारे द्वारा चुना हुआ, सरकार ही हमारे साथ ये हराम खोरी करें, और ये हराम खोरी हो ग चाहिए थी कोई बहस नहीं हुई, संसब में बहस होनी चाहिए कोई बहस नहीं हुई, इसलिए ये हो गया, इतना खराब कानू लाग रो गया, नेक्स्ट, इसको छोड़ दो, ये मैं बता चुका, नेक्स्ट, अब देखें, एक चीज और बता, अगर आप धंदा करते हैं, र अंपल सरी है, दस पैसे का भी माल बेचेंगे, तो आपको कैश मुंबो भाड़ना है, रसीद देनी है, डॉकुमेंट देना है, उस पे क्या-क्या चीज़े लिखनी है, वो जड़ा देखिए, सरकार कह रही है न, बहुत सरल हो जाएगा, अभी कैश मुंबो पे माराज जी बीस माहिती देनी पड़ेंगे, एक कैश मुंबो भाड़ना है, टेक्स इंवोईस, वर्ट सेंड नमबर, जो टेक्स इंवोईस मुलेगा न, उसके जो शब्द लिखे हुए है, पूरे के पूरे, और जो नमबर है आपका, दूसरा, डेट ओफ इंवोईस, तीसरा, रजिस एड्रेस के साथ, मैं आपसे पचास पैसे की एक पैंसिल खरीग ने आया, अभी मेरा नाम भरो पूर है उसे, मेरा नाम राजिक दिख्षित, मेरा पता सेवा ग्राम आश्रम बरदा, फोन नमबर 28441, सेल नमबर ये, इमेल तो ये, अभी इतना, मुझे पचास पैसे का पै बरते बैठ हो गए तैश्रम, अब 20 माई भी ऐसी, ये सब बरनी है, अब मारा जी जरा कल्पना करूआ, साम को पांच बजे का समय है, जिस समय सबसे आदा ग्राहकी होती है, कल्पना करूआ, और 10 ग्राहक आ गए, एक साथ कुछ, अब सब का बरते बैठ हो आ, मैंने इसको का देखा, एक ग्राहक का भरने में कम से कम ढांए से तीन मिनट जाता, जाता आँस बतने में पांच खड़े हो, तो ढांए 30 मिनट तो गया, उत्त्रे एक ग्राहक केगा, अर्यार, ये धंदा कर रहा है कि अपना भरते की मूर्ण दूसरी दुकान में गया, लेकिन दूसरी दुखान में भी उसको यही समस्या है तीसरी दुखान में आप तो गरह गया आपके आस क्योंकि गरहत जब आता है वो घही घही में हो लग लग जल्दी लग जल्दी लग मुझे ट्रेंड पकड़नी है बस पकड़नी है यह कर अब आप बरते हैं तुम्हारा नाम क्या है क्या मतलब तुमको मेरा नाम से तुम्हारा पता क्या है क्या मतलब तुमको मेरा पते से तुम्हारा फूर नंबर क्या है सेल नंबर क्या है वो बिचारा कहेगा यह जरूर खुबिया विवाग का आदमी है मेरे बारे में माहितिय देना चाहता वो भाग चाहेगा क्या ज़रुदत है ये सब तमाशा पर दुनिया के किसी देश में ये सब नहीं यहाँ पर इतना जबुदस्तिय सा और ये करने का एक ही कारण है महाराजी व्यापारियों पर सरकार को बिल्कुल वरुसा नहीं उद्योगपतियों पर बिल्कुल वरुसा नहीं ये सरकार कितनी हराम खो रहे है मैंने एक बित्वंत्री को ये कहा था वो बोला नहीं इस पर मैंने कहा देखो जितने व्यापारी और उत्योगपती हैं सब के सब फोकट में तुमको टैक्स एकठा करके दे रहे हैं दे रहे हैं कि नहीं दे फोकट में अपनी सेवा दे रहे हैं क्योंकि टैक्स देने वाला तो मैं हूग रहा हैं कलेक्ट करने वाले आप हैं और सरकार के खजाने में बरने वाले आप हैं। माने भारत की सरकार को भारत के खजाने को बिना एक पैसा लिये हुए सेवा देने वाला वर्ग है व्यापारी वर्ग। हर साल साड़े साथ लाग कोटी रुपई जो टैक्स भरता है सरकार के खजाने में ये तो व्यापारी लोग देते एक पैसा भी सरकार से पगार नहीं लेते उस व्यापारी के उपर इतना अत्या चाहूँ जो भोगट में आपको सर्विस दे रहा है वर्ला सरकार की वगात नहीं है टैक्स कलेक्ट कर सके अगर व्यापारी सरकार से असयोग करना शुरू कर दे महराज जी सरकार एक मिनिट में गिर जाएगी इसमें दम नहीं है टैक्स इकटा करनेगी पूरा income tax department, पूरा sales tax department, पूरा revenue department लग जा तो wet collect नहीं ज़र सकता इस देशन से ये तो व्यापारी वर्ग है, उद्योगपती वर्ग है, जो बिना एक पैसा लिए चुपचाब अपनी सेवा दे रहा है सरकार को उसका निवाद करना चाहिए, उसको प्रणाम करना चाहिए, बजाए इसके सरकार उसको चोर बहई मांट तकहत कहती है इस बात का मुझे बहुत दर्द होता है बिना एक पैसा लिये हुए साड़े साथ लाख पोटी रुपए हर साल सरकार के खजाने में जमा होता है और सरकारी विभाग का प्रदानमंत्री एक बार ये बोला है कि मेरे पास जो टैक्स का पैसा आता है उसमें 85% लीकेज होता है लीकेज कहा होता है पैसा जमा होने के बाद माने टैक्स कलेक्टर आफिस से लेकर प्राइम पिनिस्टर के आफिस के बीच में 85% लीकेज होता है माने ब्यापारी और ग्राहा की इमानदारी इसे पूरा पैसा सरकार को दे देता है लीकेज जो है सरकार के सिस्टम में ये बात राजीर गांदी ने कही थी, किसी और ने नहीं कही थी, और उसने कहा कि लीकेज इतना जबर्जस्त है, कि मैं एक रुप्या वापस अगर देता हूँ खर्चा करने के तो बंद्रे पैसा ही खर्च होता है, इतना बड़ा लीकेज जिस सिस्टम में हूँ, और वो सरकार अपने को हराम खोर ना माने, सामने वाले को हराम खोर कहे, जो बिना एक पैसा लिए साड़े साथ लाग करोड रुपए खजाने में उसको जबां कर रहा है, तब मैं ग्रापारी उसको कहता हूँ, कि अभी कितना बरदाश्ट करों लिया, एक सीमा होती है, सहन करने की एक सीमा होती है, अब तक आप 58 साल से गालियां खाते आए, टेक्स ओफिसर की चोर, बेईमान, लुच्चा, लफंगा, जो भी कुछ उनको कहना था, वो सब उनके कहा, आपके उपर 58 साल में कितने जूटे जूटे केस बनाएं, मैं तो हिद्धुस्तान के इंकम टेक्स डिपार्टमेंट और सेज्टेक्स डिपार्टमेंट के केसिस पढ़ता रहता हूँ, सौ केस अगर महराज जी करता है डिपार्टमेंट, तो 98 में डिपार्टमेंट भारता है, दो में ही जीता है डिपान। इसका मने फेबरिकेटड होते हैं, सब जूट-मूट के बनाए हुए केस होते नहीं, तो जीता क्यों नहीं है डिपान। इंकम टेक्स का तो सक्सेस रेट जो है ना 2% है, 2% 3% मेरा एक दोस्ता इंकम टेक्स कमिशनर है उसको पूछता हूं तुम साल में जितने केस करते हो जीते कितने हो एक या दो जादा से जादा पिर क्यों करते हो तो कहता हूं उपर से आदेश है करने के लिए माने हेरान परेशान करना है और हेरान परेशान ही कैसी न्यूसेंस कैस रात के दो बज़े आपके घर में घुज जाना, सोते हुए लोगों को उठा देना, कहना सब बाहर जाओ, आपका कैश बॉक्स चेक करना, जोईलरी बॉक्स चेक करना, आपके गंदे के नीचे कुछ रखा हुआ है गंदे को फेग देना, तकिये के अंदर चुपा हुआ है उ यह का उसको उलट देना, दाल के डिब्यों को उलट देना, इस तरह का न्यूसेंस इस देश में करते हैं यह सब टैक्स ओफीसर, और आप सब खामोश होके बरदाश्त करते हैं, यह इसलिए हो पा रहा है, कि आप खामोश होकर बैठे हैं, तो उसको और हिम्मत पढ़ रही और हिम्मत पढ़ रही है, जिस दिन इस दुस्तान के व्यापारी और उत्योग पती ने टैक्स ओफीसर को बंद करके पीटना शुरू कर दिया, उस दिन यह न्यूसेंस खतम हो जाए, और यह न्यूसेंस हमने खतम किया है, आप तभी उत्तर प्रदेश में आँए, जहां बैट के खिलाफ सबसे ताकतवर अभियान चल जाए, उत्तर प्रदेश के बारे में बहुत सारी माहिती आपको है, लेकिन एक माहिती मैं आपको दे दूँ, कि व्यापारियों में सबसे ज़्यादा एकता अगर कहीं हैं तो उत्तर प्रदेश हो, हमने बैट के खिलाफ अभ भी हो गई कि बैट में इतनी खराबिया हैं उसके बाद सरकार के जितने अधिकारी वे जितने नेता वे सभी को मार पड़ी जिसने भी वैट के समर्तन में भाशन किया उत्तर प्रदेश में सब को मार पड़ी इंक्लूडिंग सल्मान खुर्शीद जैराम रमेश जो प्राइम मिनिस्टर के खास आत्मी है ये जब बैट के समर्तन में सभा करते हैं तो जूते इको मारे लोगा मूँ काला कर दिया कपड़े पाड़ दिया भाग बहुत हैं और अब हिम्मत नहीं है सरकार के किसी अधिकार करने की तो छोड़ दो ब्राइम मिनिस्टर के इंबत नहीं है उत्तर क्रदेश में आके बैटके समर्थन में व्याक्यान करने की उत्तर प्रदेश में बहुत खराबिया हैं वहीं उसमें ये कच्छ लिए कि व्यापारियों में एकता जबर जस्त है और जब व्यापारी वहाँ एक होते हैं तो BJP कॉंग्रेस बूल जाते हैं तू BJP का मैं कॉंग्रेस का तू CPM का मैं CPI का कुछ नहीं अभी हम व्यापारी ना बीजेपी ना कॉंग्रेस ना जत्तादल ना सीपियम ना सीपियाई अभी व्यापारी हैं अभी उत्योपती हैं पहले हम हमारा काम करें उनकी एक ताने ऐसा चमकार दिखाया है कि उत्तर प्रदेश का चीफ मिनिस्टर मुलाइम सीव यादा पिछले साल से चिल्दाराओंगा बैट लाओंगा बैट लाओंगा अब कहता हूँ मैं बैट नहीं लाओंगा कान पकड़ता बैट नहीं लाओंगा और ये कहता है कि महाराष्ट में लिए हो सकता है और महाराजी उत्तर प्रदेश के व्यापारी संग ने क्या किया उन्होंने पूरा महामंडल बना दिया सब संग एक साथ एक प्लेटफॉर्म पे आए उन्होंने स्टीकर बनाए इस्टीकर दुकानों में लगा दिये हैं और हर स्टीकर में दुकान के अंदर प्रवेश्ट ना करें नहीं तो नीचे लिखा है 440 वोल्ट का करंट लग सकता है साथ लिखा है उस्टीकर फिर दूसरा स्टीकर दूसरा स्टीकर क्या है अगर किसी टेक्स ऑफिसर को कोई प्रॉब्लम है तो व्यापारी महामंडल के अधिकारी को लेकर आए तो दुकान में बुश सकता है अगर्वाइस छूना नहीं दुकान के दरवाजे पर चड़ना कुछ भी हो सकता है एक दो बार क्या हुआ यह अधिकारी तो थोड़े से वहते हैं पुलिस को लेके गए वहराइच में हुआ वहां तो बहुत छोटा सा गांव हुआ तो कुछ बेर्ट अधिकारी माने टेक्स आफिसर माने सेल्स आफिसर पुलिस के साथ घुजगन कि ये बिना अधिकार के हमारे दुकान के चोरी करने के राजे से बूसे सारे अधिकारी जेल करें सब सस्पेंड हुए उस दिन से अभी अधिकारी ऐसे ऐसे काते हैं वहां अधिकारी अगर सर्च करने भी आया है तो जब तक व्यापारी वहां मंडल का कोई अधिकारी उसके साथ नहीं है और उसके पास लिखित उसका आदेश पत्र नहीं है घुस्रे नहीं लेता कोई आशे बुरी तरह से मारते हैं वो केस वेस जो होता होगा पहले पीटते ह और पीटने के लिए उन्होंने क्या रखा हुआ है ऐसे हतियार रखे हुए जिन से अंदर चोट आती है बाहर नहीं बिखती है ऐसे अधियार जैसे हौकी हौकी स्टिक से आप जब पीटोगे तो बाहर कुछ नहीं देखेगा अंदर आपका पाउन टूट चाएगगा हौक पीटते हैं, फिर जाके फायार करते हैं, कि ये बिना अधिकार भुसा था, चोरी करने के रादे से, अभी अधिकारी सब काम दें, और जब से ये हुआ, अधिकारी ने का हम बैट नहीं लगा सकते, मुक्य मंतरी को कह दिया, हम नहीं कर सकते, हम सरंडर करते हैं, मुक्य मंतरी मैं वैट नहीं लगा सकता है केंद्र की मदद ना आए मंजूर है मुझे राजी चलाना है साशन चलाना है मैं वैट नहीं लगा सकता फिर उत्तर प्रदेश को देखके पाँच राज्यों में हिम्मत आया राजिस्थान, गुजराद, 36 गड़, मद्यप्रदेश, जारकंड इन्होंने भी मना किया तीन और राज्यों में हिम्मत आया ऐसे अभी आठ राज्यों में नहीं है क्योंकि उनमें थोड़ी जागरुती आई है आप भी अगर थोड़ी जागरुत हो जाएं तो ये जो लगा हुआ मैठ है वापस हो सकता है आप कहिए जी क्या वापस हो सकता है बिल्कुल हो सकता है देखिए कोई भी कानून अगर संसत बनाती है या विधान सभा बनाती है तो वही संसत और विधान सभा उसको वापस पिरूट है महत तो यह है कि आप में संगटन शक्ति कित्ती है और आपको इस कानून का विरूद करने की सबसे बड़ी आवेशक्ता है मैंने आप से कहा कि आपको टैक्स बरना है ये समस्या नहीं है समस्या दूसरी है आपकी ग्रॉस इंकम और नेट इंकम दोनों टैक्स से मुल हो गई है और सरकार की नजर में है माने आप थोड़ा पैसा भी आप बचा नहीं पाएंगे माने धर्म के काम में अब आपका पैसा कम से कम जाएगा और धर्म के काम में पैसा कम जाएगा तो मंदिर और मंदिरों से जोड़ी हुई संस्थाएं ये सब सूख जाएगी और ये संस्थाएं सूखेंगी तो सच में सबसे बड़ा आगाथ धर्म पर ही होगा चानक किने महाराजी ये बहुत सुंदर वाकिय कहा है धर्मस से मूलं अर्थम, अर्थस से मूलं कामं नहीं करते पेट बरा हुआ होने चाहिए समुरती होनी चाहिए तम मंदिर बंते हैं तम number मस्थाएं बंती हैं धारविक नहीं तो आर्थ जितना मजबूत होगा धर्म उतना फेलेено अर्थ अकमजूर होगा धर्म उतना कमजोर होगा भारत जब जब आर्थिक रूप से मजबूत था तो भारत की धर्म भजा पूरी दुनिया में फैलती थी भारत सोने की चुडिया जब था तो भारत का धर्म दुनिया के पचास देशों में गया बौद धर्म गया जैन धर्म गया सनातन धर्म गया औ तो भारत का धर्म भारत में सिमट गया और विदेशी धर्म भारत में घुस गया ये इसलाम भारत में आया वही समय जब भारत आर्थिक रूप से कमजोर हुआ इसायत उस समय आई भारत में जब भारत और जादा कमजोर हुआ आपका धर्म तो सिमट गया विदेशी धर्म आप पर हावी हो गया और धीरे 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 हावी होता चला जा रहा है और वो जो हावी होता चला जा रहा है अब आगे और हावी होने वाला है एक स्लाइड में आपको और दिखाता हूं मैं चाह आप सो कहा ना international organizations are bed free वो प्रोवीजन में आपको दिखाना चाहता हूं ये next, next, next next next, next next वो सबसे important है next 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 ये पीछे वाला प्रीमियस ये एक इम्पोर्ट स्लाइड है that means value-added tension value-added tax नहीं, value-added tension जो भी वेट भरेगा अभी सबसे डाइबिटीज का patient होना उसको 100% heart attack आना 100% क्योंकि टेंशन जितना जादा बड़ेगा diabetes और heart attack और stress उतना ही जादा पड़ेगा इसमें एक slide छूट गया है जरह इसके आगे करो, इसके आगे exemption वाला एक स्लाइड exemption from wet पीछे exemption जहां आए उसी slide में exemption exemption में क्या है, शुरू में तो दिया है sale via unit in SEZ special economic zone सरकार में हर राज्य में कुछ special economic zone बनाए अगर उसमें आपकी unit है और वो कुछ भी बिक्री करती है तो वो wet free 100% EOU export oriented unit अगर आपकी है 100% तो वो wet free उसके बाद electronic hardware technology park में आपकी unit है तो wet free sale via eligible unit availing the benefit of exemption products work contracts awarded by government departments and next, last specified diplomatic authorities and international organization diplomatic authorities क्या होती है Pakistan का high commissioner America का embassy यह सब diplomatic authorities है यह सभी कुछ भी करेंगे तो wet free वो ठीक है क्योंकि हम भी उनके देश में कुछ करेंगे तो wet free है लेकिन जो खतरनाग है वोई है and international organization यह कोई देश में wet free नहीं हमारे यह कोई और international organization यह दो शब्दों को डाल देने से बहुत बड़ा काम होगा है मैंने आपको थोड़ी देर पहले कहा कि सभी चर्च भारत में international organization है माने चर्च की सारी activities wet free होगी wet free होगी माने चर्च के किसी भी document पर कोई wet commissioner कुछ नहीं कर सकेगा चर्च कुछ भी करे 18,000 करोड मंगा है और भारत के लोगों को ईसाई बनाने के लिए बाट दिया हूँ commissioner को मालूब है आपको भी मालूब है आप शिकायद करें मैं शिकायद करूँ कुछ नहीं होगा क्योंकि वो wet free international organization का जितना भी income है वो भी net income का जो tax है वो भी free है जैसे मैं आपको उता हूँ American embassy American embassy भारत में मारत जी सबसे बड़ा profit making institution है सबसे बड़ा profit making कारण क्या है लागों visa application हर साल वहाँ आते हैं और 90% उसमें reject होते हैं rejection के बार वो fees वापस नहीं करते आपने जो visa application fees भरा है वो कभी वापस नहीं करते मैंने पिछले साल भारत ये हिसाब जोड़ा था जितने application भारत वासियों ने अमरिका में visa के लिए दिये उन पर जितना fees उनों ने दिया 2000 करोड रुपए last year और 2000 करोड रुपए total tax free income है American embassy के अमेरिका की कोई company से भी ज़्यादा net income American embassy करती है इस तेश को क्योंकि हिंदुस्ताग में सबसे ज़्यादा पागलपन है अमेरिका जाने के लिए पढ़ाती जाती है हर साल दो साल में फीज बढ़ाती हर साल दो साल में फीज बढ़ाती है और जो भी फीज लेते हैं तो आपकी बेश कीमती विदेशी मुद्रा एप्लिकेशन फीज करने में ही हजारों करोड़ रुपए नाश कोती है तो वो पूरी एक्टिविटी इंकम टैक्स फ्री है अब उसी से जुड़ी हुई कोई भी दूसरी एक्टिविटी वैट फ्री है माने उनकी ग्रॉस इंकम भी टैक्स फ्री है नेट इंकम भी टैक्स फ्री है तो इसका मतलब क्या है उनकी सारी इंकम टैक्स फ्री है तो वो अपनी इंकम ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाएं और ज़्यादा से ज़्यादा उस इंकम का भारत देश में धर्वांतरण में इ सेमाल करें आप कुछ नहीं कर सकते हैं तो करेंगे और आप हाथ पर हाथ दर के मट के लिए यह सबसे कामकोटी कांचीपुरम शंकराचारी जी के मट पर सरकार कभजा करने की पूरी तैयारी कर चुकी है और उसके लिए उनके खिलाफ चार्जिज लगाए गए है दो हजार पेज की चार्शीट फाइल की गई है मैं शंकराचारी जी के मट में पिछले 6 साल से जाता हूँ और उनकी सभी गजविदियों में बहुत नस्दीक से शामिल हूँ शंकराचारी जी का जो मट है कामकोटी कांचीपुरम इस मट को हर साल 5000 करोड रुपे डोनेशन आता है 5000 करोड रुपे डोनेशन आता है शंकराचारी जी को एक वार मैंने पूछा ये डोनेशन का मैकसीमम इस्तेवाल कहां होता है तो उनका सबसे जादा मैं इसका पैसे का कर्चा करता हूँ उन गावन में जहां पर गरीब हिंदू ईसाई बन गए तो वो क्या कर रहे हैं शंकराचारी जी दक्षन भारत के डाव में जो ईसाई बने हुए हिंदू है उनको वापस हिंदू बना रहे है उसमें उनका सारा पैसा कर्च होता है पांच हजार करोड हरसार रोग कर्च करता है मैंने एक दिन कहा शंकराचारी जी यह तो बहुत बड़ी रकम है जो आप खर्च कर रहे हैं शंकराचारी जी नहीं तुमको मालूम है ईसाई बनाने के लिए अठारे हजार करोड खर्च हो रहा है मैं तो उसका एक तिहाई भी नहीं कर रहा हूँ तो वो करते क्या हैं गरीब आदिवासी विद्यार्धियों के लिए निशुल की स्कूल चलाते हैं और उन्हीं स्कूलों में भरती होने पर फिर हिंदू बनाते हैं उनके लिए स्कूल के सब खर्चे करते हैं किताब, कॉपी, पैंसिल, खाना, पीना, कपड़े सब देते हैं फीस भी वोई भरते हैं रहने का हॉस्टल का खर्चा भी शक्राचार जी का मठ करता हैं और ऐसे एक सो सब्तल से ज़्यादा इसकूल उनके चलते हैं तमिलनाडू, केरल, करनाटा, कांधरा में और धीरे-धीरे बढ़ा रहा है इसके बाद हॉस्टल चलते हैं उन हॉस्टल में निशुल्क चिकित्सा की जाती है ऐसे लोगों की जो गरीब हिंदू थे आदिवासी हो गए हैं वापस हिंदू बनने को तैयार है उनकी वो निशुल्क चिकित्सा कराती है मैंने सोनिया गांदी जिस दिन इस देश की सुपर प्राइम मिनिस्टर बनी उसी दिन से ये शडियत्र शुरू हुआ इसके लिए तरे-तरे से कोशिश हैं चल रही है एक तो सीधे उनके ऊपर चार्ज लगाओ चार्ज लगाओ उनको जेल में डाले चार्ज प्रूव नहीं हुआ फिर भी जेल में डाले और जिनके ऊपर चार्ज प्रूव हो गए हैं उनको कैमिनेट मिनिस्टर बना के बिठा लो शिबू सोरें 78 मरडर किये हैं शिबू सोरें जिन्दा जला दिया 78 मुसल्मानों को शिबू सोरें ने जिन्दा जला दिया जारकंड में सबूत है अपराद सिद्ध हुआ है चार्ज प्रूव हुए है लेकिन आज तक वो छूड़ा हुआ है क्योंकि सरकार में मंत्री बन के बढ़़ और अगर सरकार उसको अरेस्ट करें तो केमरी की सरकार गिरी तो शिबू सोरें को मंत्री बनाओ उसको सुरक्षा दो और शंकराचार जिनका अपराद भी सी हुआ उनको जेब में बेचो और पूरे देश में बदनामी करो टीवी चैनलों को पैसा दे दे के खबर छपगाओ और टीवी चैनल जो अमेरिका से संचालित हैं जैसे स्टार निउस पूरी तरह से अमेरिकन टीवी चैनल तीन महीने उसने शंकराचार के खिलाफ विश्वबन किया सत्य उसके विपरीथ है शंकराचार के उपर एक भी आरोप सिद्ध नहीं होगा जब सुप्रीम कोर्ट में मामला जाएगा सुप्रीम कोर्ट में ओडर दिया है कि तमिलनाडू में कोई निस्पक्ष नियाए नहीं मिलेगा इसलिए सारे मामले करनाटक में ट्रांसफर किये जाएगा उसी दिन जैललिता परिशान हो गई क्योंकि उसे मालूम है दूसरी किसी अदानत में सिद्ध नहीं होगा एक दिन सुप्रीम कोर्ट में शंकराचार जी का बेल अप्लीकेशन गया उसी दिन सुविकार हो गया और हाई कोर्ट में बेल अप्लीकेशन सुविकार नहीं किया क्योंकि हाइप गूट जैळलिता के कंट्रों में हैं जैळलिता सोनिया गांधी के कंट्रों में है सोनिया गांधी चर्च की कंट्रों मैं और आप याद रखिए इस बात को कभी भूलिये मन अभी थोड़े दिन पहले पोप मर गया पोप जॉन पॉन हमारे देश में तीन दिन का राश्री आवकाश हो गया पोप मर गया ठीक है मर गया तो क्या करे उसका हमसे क्या लेना देना उसका वेटिकन सिटी तीन दिन का करे या तीस दिन का हमसे क्या लेना देना अमेरिका करे यूरोप करे क्या हिंदुस्तान में तीन दिन का राश्री आवकाश पोप मर गया जैसे हमारा को में बहुत बड़ा धरम गुरु मर गया सुनील दक्त मरा तो एक दिन का राश्टी अवकाश, पोप मर गया तो तीन दिन का राश्टी और भारत का कोई भी बड़ा धरंगुरु मरे तो किसी भी दिन का अवकाश भी और उससे भी ज्यादा खराब बात है, पोप जो मर गया न हमारे देश में देखिए क्रिश्चन इंसिटूशन कैसे काम करते हैं पोप ने मदर टेरेसा को संत की उपादी दिया आधार क्या है? आधार ये है कि मदर टेरेसा ने एक बार किसी महिला के शरीर पर हात रखा और उस पहला का गरबाशे का कैंसर ठीक हो गया, मदर टेरेसा में चमतकारिक शक्ती है इसलिए वो संत होने के लाहिक है ठीक है? अभी ये साइंटिफिक है? ये साइंटिफिक है? कि उन्होंने किसी के कंदे पे हाथ रखा और उसका गरभाशा का कैंसर ठीक हो गया इसलिए मदर पेरेसा संत होने के लायक है ये 100% सुपरिस्टीशन है अंदविश्वास है लेकिन भारत सरकार ने इसके खिलाफ कुछ नहीं किया ठीक है अब भारत के कोई साधूसंत अगर इस तरह का काम करे तो वो जेल के अंदर क्योंकि वो अंदविश्वास पहला रहे कानून ऐसे बनाए जा रहे हैं आपके देश में कोई क्रिश्यन करे तो साइंटिफिक है हिंदू करे वही काम को तो अंसाइंटिफिक हो गया और महाराष्ट में एक संस्था बनाई गई है अंदश्रद्दा निर्मूलन समीति वो यही धंदे में लगी रहती है क्रिश्यन लोग कुछ भी करें उसको दिखाई नहीं देता मुसल्मान कुछ भी करें दिखाई नहीं देता हिंदू कुछ भी करें उसके पीछे हाथ दोके पड़े रहते हैं अंदुश्टा निर्मोजन समीधी बने मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो उसमें पाम करते हैं मेरा उनका यही जगड़ा रहता है कि तुमको अंदर शर्दा हिंदूओं में दिखाई देती है इसायों में नहीं दिखाई देती मदर टेरेसा से ज़्यादा अंदविश्वासी कौन होगा जो किसी के हाथ रख दे कंदे पॉल कैंसर ठीक कर दे अगर ऐसा होने लगे तो मदर टेरेसा ने पोप जोन पॉल पे हाथ क्यों नहीं रखा पॉल को तो पारकिंसन डिसीज था 20 साल से पॉप जोन पॉल को तो पारकिंसन था ना 20 साल से मदर टेरेसा ने क्यों नहीं हाथ रख दिया पॉप जोन पॉल क्यों नहीं ठीक हो गए अभी थोड़े निप पहले एक बैनी हिन नाम का हिंदुस्तान में इसाई पाद्रिया बैनी हिन उसका बैनलोर में बहुत बड़ा फंक्षन वो तो उस फंक्षन में वो तमाशा क्या करता है आपको इसाई बनने का है वो संक्षन परिवान उसमें जाइए जाईए वो भाशन करेगा 10 लोग कड़े हो जाएंगे वो बुने इसका बशन सुनके मेरा काँ ठीक हो गया इसका बशन सुनके मेरी आंगों के रोषनी ठीक हो गयी इसने भाशन किया तो मेरे शरीब के सारे के सारे खून में कॉलस्टरॉल कंटेंट खतम हो गया इसका भाशन सुनके तो कुझे हरटटेक आना बंद हो गया ये बेने हित तमाशा करता है फिर बीस लोग ये सुना देते हैं हाँ हाँ बहुत अच्छा तो आप भी ऐसा करो तो आप सब इसाई हो जाओ हाँ हाँ हो जाएंगे गले में चर्श डाल देते हैं ऐसे ये सब तमाशा होता बेनलोर में उसका कारिक्रम हुआ कि कि हमारे भारत के बहुत सारे संगटनों ने सरकार को पूछा कि ये अगर बेनिहिं कर रहा है तो ये सांपरदाइकता नहीं हो ये धर्म निर्पेक्षता है जाओ अगर कोई ईसाई ये सब करता है तो धर्म निर्पेक्ष है कोई हिंदू संगटन करे तो सांपरदाइक है ये तुम्हारी डेफिनेशन क्या है तो कहा गया कि बैने हिन भारत का महमान है तो हमने कहा कि देखो बैने हिन न ये सब तमाशा किया उसमें पैसे एक ट्थे किया उसने किसी ने पचास दे किसी ने सौ मैंने का income tax वालों को कहो कि ये सब भी income पे tax लगे उन्होंने कहा ये तो tax free income क्योंकि चर्च की सारी income tax भी चर्च के नाम पे collection किया अभी अगले साल फिर बैन हिन आएगा कुछ भी करेगा अपनी नाम से हिंदुस्तान में कोई धंदा भी करेगा तो वैट नहीं देना है और income tax भी नहीं देना है क्योंकि वो international organization इस तरह के कानों में इस देश में बन रहे हैं और हम खामोशी के साथ अगर इनको सहन कर रहे हैं तो ये हमारी कमजोरी है और हमारी आने वाली प्यूडी के लिए बहुत बड़ा खित्रा आज अगर हम खड़े होकर इसका विरोध नहीं करेंगे तो कल कुछ बचेगा नहीं इस देश में जिसको आप बचाना चाहें अगर धर्म गया सलस्कृती जाएगी सब्हेता चाहेगी और ये वैल्यू एडिट टेक्स का आकरवण धर्म के उपर है अर्थ के उपर नहीं है क्योंकि अर्थ में क्या होगा व्यापारी को टेक्स है ना वो ग्राहक से लेके सरकार को दे देगा उसमें प्रॉप्लम क्या है थोड़ा बहुत रिश्वत जादा देनी पड़ेगी वो भी करेगा हैरान परेशान तो वो रोज होता माने डोनेशन के लिए अब आपके पास पैसे नहीं बचेंगे, माने डोनेशन अब लगातार कम होंगे, तो धर्म का अकाम कम होता जाएगा, मंदिर बनने कम होंगे, मट बनने कम होंगे, धार में गत्विदी कम हो जाएगी, माराजी कहेंगे पैसा लाओ आपको है ही नहीं स सोचिये हमारे विरोध करने से क्या होगा मैंने आपको एक छोटा उधारण दिया छे महीने पहले अपने उत्तर प्रदेश में छोटा सा शुरू किया था आज उसका परिणामे के वैट नहीं है और उत्तर प्रदेश यसे आठ राज्यों में नहीं है अगर सब लोग खड़े हो जाएं तो पूरे हिंदुस्तान से वैट चला जाएं और मेरा ये माननिता है व्यापारी सरकार को टेक्स देने वाला क्लास है माने ग्राहक से लेके सरकार को दे रहा है फोकट में अगर ये व्यापारी खड़ा हो जाएं कि हम कोई भी सर्विस अब आपको फोकट में नह नहीं तो टैक्स अटाओ और आप अगर एक ही बात कहना शुरू कर दो कि टैक्स नहीं बरेंगे तुमको जो करना है करो एक साल के लिए जेल भेजो के चलो कितनी जेल है तुमारे पास हिंदुस्तान की सब जेल भरी पढ़ी है जगे नहीं है पाउं रखने की साड़े चार विरोध करने का मन में संकलप प्रक्या है कि आप विरोध करेंगे तो परिणाम निकलेंगा ऐसा नहीं है कि नहीं कि निकलेंगा हो सकता है सो प्रतिशत नहीं निकले, पचास प्रतिशत निकले, क्या निकल सकता है, आप खड़े हो जाई है, विरोध करना शुरू करिए, हमको ये वैट मंजूर नहीं है, सरकार कहिए अच्छा बताओ क्या मंजूर है आपको, तो सबसे पहली शर्फ, सारे इंडारेक्ट ट और ये जो इसलामिक मूट्मेट आले ये सब खड़े हो जाएगे, आप तो एक सुलगा दो ना चिंगारी, आप ये बोलो इंटरनेशनल ओर्गनाईजेशन को बैट पर लाओ, अगर नेशनल ओर्गनाईजेशन बैट पर है, तो इंटरनेशनल ओर्गनाईजेशन भी आखी अधर देन पुलिटीकल और्गनाइजेशन जितने भी हैं उनको बैट करो इंडारियों टैक्स का रेट कम से कम करो चार परसेंट पांच परसेंट करो सिंगल पॉइंट करो सेंद बैट करो अधिकारियों के अधिकार खतम करो ड्यूटी फिक्स करो और भारत हैं अधिकारियों को तंखा देना बंद करो सरकारी खजाने से पैसे उटाना बंद करो कमिशन फिक्स करो उनका ऐसी ऐसी आप डिमांड रखना शुरू करिए या तो सरकार इसको माने नहीं तो हटा दोनों में से कुछ हो कर देखिए दिल्ली के व्यापारियों ने लड़ाए शुरू किया साथ दिल्ली बंद कर दिया बारत में पहली बार हुआ दिल्ली साथ दिन बंद था इविडेट सरकार सरेंडर कर ले है पचास टका डिमाज मान लिया दिल्ली सरकारों किसे, दिल्ली के व्यापर ही और दिल्ली के व्यापर ही कह रहे हैं, थोड़े दिन में हम फिर करेंगे, पचीस टका और मन वाले ही कह रहे हैं, तो अगर दिल्ली वाले करा रहे हैं, यूपी वाले करा रहे हैं, तो महाराश्ट वाले मिन करा सकते हैं गुजराच में खेड है नहीं लेकिन महाराश्रव में अगर यह आया है करना टक में अया तो आप लिए तो इसके लिए दो उपाएं पहना व्यक्तिगत है दूसरा सामुरी में व्यक्तिगत क्या है आप भारत के प्रधान-मंत्री को और वित्य मंत्री माहराष्टा के मुख्यमंत्री को और सबस्राइब बॉक्षान weτού ऑर धिंद्यमंत्र मान्षट को और नर्वीं है ज्रो को ढूंत करते हैं तो अगराे में बदल हो जो नोगास चॉटाला का हुआ सीधे लिखो पतर ओम्प्रकाश चाटाला ने किसी की नई सुनी परिणाम है कि आज वो सड़कपर है एक जमाने में उसके पास दो तिहाई बहुमत होता था आज पात छे सीट भी नहीं आई है जो हाल चंद्रवागू नाइडू का हुआ जो SM Krishna का हुआ वो आपका हुआ और हर मंत्री चाहे वो प्रदान मंत्री हो या मुख्य मंत्री कुर्सी हटे उसी से डरता है आपने को उसी दे कि या तो ये शर्त है इस आधार पर मैट करो नहीं तो हम नहीं मानते और हम सिविल नाफर्मानी करेंगे जो गांदी जी हमको बता के गए गांदी जी कहते थे कि गलत कानून को स्वीकार करना सबसे बड़ी हिंसा है क्योंकि वो आपको ही नहीं आने वाली प्यूडियों को खतम कर देता और गांदी जी कहते थे गलत कानून के खिलाफ सिविल नाफर्मानी करना सबसे बड़ी है इंसा है सिविल नाफर्मानी नहीं देंगे टैक्स जेल में डालना है डालो जिस दिन हिंदुस्तान में 10-20 लाख व्यापारियों में ये हिम्मत आई जैसे यूपी में जेल भरो आप दोलंग शुरू किया मारच दो ये दिन चला तीसरे दिन सरकार ने सरंडर कर दिया वैट नहीं लाए तो आप भी अगर हिम्मत करके ये कहना शुरू करोगे तो यहां सरकार सरंडर करेगी इसके लिए ब्रतिवत इस सर पर आप पत्र लिखे एक सामुहिक करें सामुहिक क्या करें मालीजे आपका कोई व्यापारिक संगठन है और द्योगिक संगठन है उसकी तरफ से मेमोरेंडम भेज़ें और उस मेमोरेंडम में 20-25 पॉइंट दें उसकी एक कौपी मैंने परिश्वाही को बेजी है कि भारत में जो वैट इस्ट् सिट्रंडम आप भेजना शुरू करें बहुत असर हो और थीसरा जागरूपता पैदा करें लोगों में आपने मुझे सुना आप किसी को सुनाए वह किसी सुनाए दीर धीर यह बढ़ती चली जाए जितने जादा लोगों को महिती होगी वैट के बारे में उतना ही भी उत ह और धार में संगठनों को माहिती पहले दें, जितने भी साधूसल इस समय पुंबई में विराज रहे हैं, या जिनका चौमासा यहां होने की शक्किता है, उन समके पास तो यह माहिती पहुचा रहे हैं, कि अभी धर्म पर सबसे बड़ा हमला यह होने जा रहा है, आप इसका और इस हमले का एक दूसरा हिस्सा है, जो हमारे देश में सोसाइटीज रजिस्प्रेशन एक्ट है ना, 1860 का, उसमें बहुत परिवर्तन किया सरकार, और परिवर्तन इतना खतरनाक कर दिया है, कि आप कोई भी ट्रस्ट रजिस्टर करिए, नॉन प्रॉफिटेबल हो, किसी अब सरकार कोई भी हस्तक्षिप कर सकती है, उसमें कभी भी कर सकती है, और ये कानून के आधार पर करनाटक में तो महराजी मंदिर सरकार ने अपने हाथ में लेने शुरू कर दे, करनाटक में बहुत बड़ा मंदिर है, उडूबी का, वो सरकार के हाथ में चला दे, उसके कानुन के आधार पर वेशनों देवी सब्सक्राइब कर है दूसरा मंदिर इसी कानुन के आधार पर गए ये जो आंद्र प्रोदेश का दिरुपति बाला जी है सब्सक्राइब और इतनी हराम पषागे स कि सरकार कि उनında किस writes वागु नाइटू ने ये कार किया उसको शाप दिया तिरुपती बाला जी ने इसलिए हार गया लेकिन आगे की सरकार भी समाल नहीं नहीं सरकार आई है वो भी कह रही है यहीं चला है तो यह कानून सब बना के एक तरफ तो मंदिर मठों में गुसरे का सरकार का इरादा और बैट जैसे कानून लगा के टोटल इंकम को टेक्स करने का इरादा इंकम को यहां आने से रोख दिया जाए और जो कुछ मठ मंदिरों में है उसके सरकार कबजा कर लिया है यही कोशिश हो है और सरकार में कौन है कबजा करने वाले यह माहा हराम खोर इस देश के पुडारी लोग वो मंदिरों के मठ के अध्यक्ष बनके बैठते हैं दारू भी पीते हैं रंडी वाजी भी करते हैं वैश्या व्रती भी करते हैं और मंदिर के मठ के अध्यक्ष बनके बैठते हैं कई मंदिरों में ऐसा है उड़ूपी के मंदिर में जिस व्यक्ति को अध्यक्ष बन कि जरूरत है और वो अपने व्याख्यानों में लोगों को ये कहना शुरू करें लोगों में जाकूरती पैदा हो थोड़े दिन में बहुत बड़ा अभ्यान बने और वो अभ्यान पूरे देश में कामियाभी के साथ चले और सफलता मिले ऐसी कोश्चा करें आप पहले से हार के मत बैट जाए कुछ होगा नहीं हमारे अकेले से क्या होगा मैं तो आपको एक ही चोटा उधारं बार बार दे रहा हूं अगर यही हमने धाई महीने पहले सोचा होता हम तो उत्तर प्रदेश में हमारा संगठन सबसे कमजोर अगर कही है तो उत्तर प्रदेश हो आजादी ताकतवर है, कितनी सब्तिके नस्दीक है और कितने निस्वार्थ भाव से आप कह रहे हैं, उसका असर होता है उत्तर प्रदेश के व्यापारी ते कहते हैं यह राजीव दिक्षित को क्या लेना देना ना इसका कोई धंदा है ना, इसका कोई व्यापार है ना प्रदेश की कोई फैक्टरी है, फिर भी यह चिंता कर रहा है वैट की तो यह हमारे लिए है, तुरंत खड़े हो गया है तो यह जो भावना होती है, यह देश को इकटा करती है, हम इस भावना का जितना जादा प्रचार करेंगे, उतना ही अच्छा होगा इसमें मैं एक छोटी सी मदद कर सकता हूँ, यह जो विशर मैंने आपको दिखाया, इस विशर पर तीन सीडी बनाई है, दुरुभा किसे मैं पिछली बार आया तो नहीं ला पाया था, आपकी बार लाया, वो तीनो सीडी बाहर है, GOT कर, आप जाएं तो ले जाएं, एक सीडी अलग से है और दो सीडी एक साथ में, ऐसे करके तीन सीडी है, उसमें बहुत ज़्यादा से ज़्यादा जो माहिती मेरे पास है, उव मेंने देने की उसमें कोशिश की है और उसमें कन्विंस करने की कोशिश की है कि इसका विरोत करूँ वो आप ले जाए उस पे हमारा कोई कॉपी राइट नहीं है सब को कॉपी करने का राइट है क्योंकि मैं कॉपी राइट के सखत खिलाफ मैं मानता हूँ कि ग्यान पर किसी का अधिकार नहीं होना चाहिए मैंने कहीं से ग्यान लिया आपको दिया अब आपका करतब है आप किसी और को दे और भारत में मरंपरा यही है जितने धर्म शास्त रहें जितने भी पुराने शास्त रहें किसी पर किसी का कोई copyright नहीं तो वो आप CD ले लिजे copyright नहीं उसकी copy करिए जादा से जादा 1000, 2000, 5000, 10,000 और जितना तेजी से distribute करें खाली मुंबई में ही करा दीजिया मुंबई में इतनी ताकत है कि देश हिर जाएगा एक कोटी 40 लाख लोग रहते हैं और उसमें से व्यापारी वर्ग ही इकठा हो जाए तो वो 35-40 लाख के आसपास है ये 35-40 लाख व्यापारी वर्ग मुंबई का इकठा हो गया तो ये पूरे देश को हिला देगा क्योंकि मुंबई भारत की वित्तिय राज़नानी है और भारत को सबसे जास्ती टेक्स देने वाला शहर भी मुंबई है तो सरकार को मुंबई के पास आना पड़ेगा और सुखना पड़ेगा मुंबई एक बार यहाँ ये जर्जागरती हो बहुत बड़ा काम हो सकता है और मुंबई के बार जो लोग रहते हैं गुजरात में उनको कहिए तुमारे यहाँ नहीं है तो शान्त मत बैठो गुजरात वाले यह सोच के बैठे हमारे यहाँ तो है नहीं कभी भी आ सकता है राजिस्थान वालों को कभी भी आ सकता है तुम तयारी रखो ये नहीं आग लगने के बाद कुआ खो दो, पहले से पानी की तयारी रखो तो इस तरह का अगर प्रचार आप थोड़ा कर दें, ये CD के माध्यम से और इस मिशंपर एक छोटी सी पुस्तक हमने बनाई है, करीब 60-70 पन्ने की है, हिंदी भाषा में है WTO की जिन कंडिशन्स के आधार पर ये आया है, उसकी एक पुस्तक है, छोटी सी, 60-70 पन्ने की वो आप ले जाएए, CD आप ले जाएए, पुस्तक का गुजराती कर लीजे, मराठी कर लीजे लगे तो उसका कोई दूसरी भाषा में भी भाषा मतर कर लीजे, उसको बांटिए, CD सुनाइए, दूसरों को कहिए, कि वो किसी को सुनाए ऐसे करकर के थोड़ा परचार करेंगे, 15-20 दिन या महीने बर में एक माहौल बनेगा वो माहौल की आधार पर सबको कहिए, पोस्ट कार लिखो, चिंठी लिखो, मेमोरेंडम बेजो, सरकार के पास डेलिगेशन लेके जाओ, सरकार से बात करो, बार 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 आप जाओगे, तो सरकार के उपर इतना दबाव आएगा, वो दबाव पच्पूर करेगा और महाराश् falling की सरकार तो वैसे भी वैसाकी पे चल रही है, इंडिपेंडेट तो है निए, तो वैसे ही कमजोर है, कमजोर सरकारों को सरेंडर कराना बहत आसान होता है, बनिस्वत की एक सिंगल पार्टी गवर्मेंट को सरेंडर कराने की, तो इस तरह की कोशिश और प्रय कि ये सब बर्बादी जब हो रही थी तो आप क्या कर रहे थे तो आपके पास जबाब नहीं होगा। जैसे हम कहते हैं ना जब East India Company आ रही थी तो पुर्खे क्या कर रहे थे सो रहे थे इसलिए वो गुस गई जागुरित होते हैं तो उसी समय मारके बागा देते हैं तो एक गलती जो हो गई है वो बार बार ना करें यही हमारे जागुरू कोने की पहचन है इसी अप्रिक्षा के साथ मैं व्याख्यान समाथ करता हूँ और आपसे निवेदन करता हूँ कि जो भी माहिती मैं आपको दिया हूँ वो आप जादा से जादा लोगों बोदे है और जो CD है, किताब है उसको distribute करने में मदद करें भाशांतर करके उसके पत्रत चपा कर बाटने में मदद करें और जो शड़ियंत रहें, उसको ध्यान के रखें शड़ियंत रहें, हिंदुस्तान को हिसाई बनाना है टार्गेट वो है, उसके लिए तरह तरह के इंतजाम किये जा रहे है उसके लिए वैट आया है, उसके लिए ये सब हो रहा है इसको न भूलें, क्योंकि इसी उद्श से पूरे दुनिया में 500 साल चर्च में काम किया है और अगले 500 साल उनके काम करने का इरादा है जब पोप जॉन पॉल भारत आया था ना तो उसने भोशना की है कि पहली सहस्त्रावदी में हमने पूरे यूरोप को इसाई बना दिया दूसरी सहस्त्रावदी में अफरीका को बना दिया अब तीसरी सहस्त्रावदी में एशिया को बनाना है और एशिया में भारत आता है तो टार्गेट उनका ये है और ये दुरभागे हैं कि इस समय हमारी सरकार भी उनकी सरकार जैसी है इस देश जो पूरी तरह से क्रिश्चन लौबी से संचालित है तो ऐसे समय में थोड़ा सावधान रहना है, विजिनी रहना है, सो नहीं जाना है, आराम से नहीं बैठ जाना है, थोड़ा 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 भी प्रयास करेंगी, बहुत बड़ी ताकत है, बून-बून से घड़ा भरता है, एक व्यक्ति एक को कहेगा, वो किसी एक को माई नेवर में पूरी बंबई में आपकी तरह से ये बात फैल जाएगी और मुंबई में फैली तो महाराश्य में देर नहीं लगेगी और मुंबई खड़ी हो गई तो महाराश्य खड़ा होगा